हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं अजय कुमार सिंह आप लोग का स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि ये जो UP Polytechnic Lecturer के रिक्रूटमेंट का प्रोसेस अभी चल रहा है, जिसमें बहुत सारे ब्रांचेज का भी इंटरव्यू होना है या इंटरव्यू शेड्यूल है, और साथ ही साथ में बहुत सारे ब्रांचेज का रिजल्ट भी अनाउंस हो गया है और बहुत सारे दोस्तों का, बहुत सारे मित्रों का सिलेक्शन भी हुआ है। तो इनिशियली जब हम सेलेक्ट होंगे Lecturer की पोस्ट पे UP Polytechnic में, तो हमारी जो Gross salary है वो कितनी बनेगी और हमारी In hand salary है वो कितने, कितनी बनेगी। कई लोगों, कई लोगों के मन में ये सवाल चल रहा है। कुछ लोग सोच रहे हैं लाखों बनेंगे, एक लाख रुपए In hand salary होंगी, कुछ लोग कह रहे हैं कम होंगी। तो आज एग्जैक्टली देखते हैं कि salary के कितने, कितने salary में क्या-क्या पार्ट्स होते हैं और हम, हमारी टोटल Gross salary कितनी होगी, सब काट पीट के हमारे हाथ में जो बैंक अकाउंट में salary आएगा वो कितना होगा। तो बिना टाइम गवाए दोस्तों चलिए उस, इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन मैं आप सभी लोगों से, लोगों से रिक्वेस्ट भी करूंगा कि अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मेरे सभी आने वाले वीडियो आप देख सकें। तो दोस्तों ये स्क्रीन पे अब आप देख सकते हैं कि हमने पूरा कैलकुलेशन यहाँ पे लिख रखा है कि अगर चूंकि बीटेक वाले भी एलिजिबल हैं Lecturer की पोस्ट के लिए और एमटेक जिसका है वो लोग भी एलिजिबल हैं, तो एमटेक जिन जो लोग हैं उनकी salary थोड़ी सी ज़्यादा होगी बीटेक की कंपैरिजन में, दोनों ही देखते हैं। तो सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि अगर बीटेक की कंडीशन में बात करें, कैंडिडेट जो बीटेक है तो उसकी जो बेसिक salary डिसाइड हो रही है वो लेवल नाइन थे में आ रहा है, nine, nine, level nine A में आ रहा है, जिसमें उसकी बेसिक salary हो रही है fifty six thousand one hundred rupees. तो ये बेसिक salary हो गई। बेसिक के अलावा भी salary के कई सारे कंपोनेंट्स होते हैं, तो उन कंपोनेंट्स की जब हम बात करेंगे तो सबसे पहले तो बेसिक हो गया आपका छप्पन हज़ार एक सौ रुपये। उसके बाद डीए, डीए रेट जो है, जो चूंकि ऑलरेडी गवर्नमेंट जॉब में होंगे उनको तो पता है, लेकिन जो फ्रेशर है या जो पहली बार गवर्नमेंट जॉब में जा रहे हैं उनको बता दूं कि जो डीए का रेट है वो एक साल में दो बार चेंज होता है। एक तो एक जनवरी को चेंज होता है, एक एक जुलाई को चेंज होता है। अभी वर्तमान में सेंट्रल गवर्नमेंट में जो डीए रेट चल रहा है वो थर्टी फोर परसेंट है, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट, गवर्नमेंट में यूपी स्टेट में जो है थर्टी वन परसेंट है। लेकिन टेंशन की बात नहीं है क्योंकि वो एक जनवरी से ही आपको एरियर के रूप में सारे पैसे मिलते हैं। तो इसलिए मैंने जो डीए का रेट कैलकुलेट किया है वो चौंतीस परसेंट के आधार पे किया है। बेसिक का थर्टी फोर परसेंट जो होगा वो डीए होगा और वो अमाउंट आता है उन्नीस हज़ार चौहत्तर। अच्छी बात यह है कि एक जुलाई को ये फिर रिवाइज्ड होगा और ये हो जाएगा लगभग थर्टी एट परसेंट या थर्टी नाइन परसेंट, फोर और फाइव परसेंट इंक्रीमेंट होगा इस बार, ऐसा अनुमान है। तो अभी के लिए हम थर्टी फोर परसेंट कंसीडर करके हम आपको बताते हैं कि जो बेसिक है वो छप्पन हज़ार एक सौ रुपये और इसका थर्टी फोर परसेंट यानी उन्नीस हज़ार सेवेंटी फोर रुपीज़ के आसपास ये आपका डीए बनेगा। फिर H R A, H R A, डिपेंड करता है दोस्तों कि हम हम किस सिटी में हैं। सिटी को तीन ग्रुप में बांटा जाता है, एक्स वाई जेड। अगर आप मेट्रो सिटीज़ में हैं, जैसे दिल्ली हो गया, चाहे कोलकाता हो गया, चाहे मुंबई हो गया, ऐसे शहरों में हमें डीए जो है हाईएस्ट रेट पे मिलता है। अभी जो डीए रेट चल रहा है वो तीन चल रहा है, नाइन परसेंट सबसे मिनिमम है, उसके अलावा एटीन परसेंट, उसके अलावा ट्वेंटी सेवन परसेंट। ये तीन ग्रुप है डिपेंडिंग अपॉन द सिटीज़. मैं सबसे लोवेस्ट सिटी को मानता हूँ कि सपोज करिए हम ग्रामीण इलाके में पोस्टिंग हो जाती है, वहाँ पे आपको यहाँ पे नाइन परसेंट हम एच आर ए को कैलकुलेट कर रहे हैं। एक थोड़ा कंफ्यूजन ये भी है कि UP Polytechnic में परसेंटेज मिलता है या फिक्स अमाउंट मिलता है। नॉर्मली सेंट्रल गवर्नमेंट में ये फिक्स्ड, फिक्स्ड नहीं होता, ये बेसिक का परसेंटेज मिलता है, जो मैंने बताया बेसिक का नाइन परसेंट या एटीन परसेंट या ट्वेंटी सेवन परसेंट। तो हम यहाँ पे लोअर यानी नाइन परसेंट कंसीडर करके एच आर ए कैलकुलेट कर रहे हैं। अगर आप क्वार्टर नहीं लेते हैं गवर्नमेंट क्वार्टर तो आपको एच आर ए मिलेगा, और H R A value nine percent of basic, nine percent of basic क्या होगा, पाँच हज़ार उनचास रुपये ये एच आर ए मिल जाएगा। उसके बाद आपके पास बचता है एन पी एस, जो नेशनल पेंशन स्कीम है, उसमें मैनेजमेंट शेयर जो होगा वो होता है हमारे कंट्रीब्यूशन का, हमारे कंट्रीब्यूशन का फोर्टीन एक सौ चालीस परसेंट। फिर से मैं बता दूं कि जो एनपीएस होगा उसमें सरकार जो अपनी तरफ से देगी वो होता है बेसिक प्लस डीए, इन दोनों को ऐड करते हैं। <clears throat> जस्ट अ सेकेंड, हाँ, बेसिक और डीए को ऐड करेंगे, बेसिक और डीए केवल इन दो क्वांटिटीज को ऐड करेंगे, फिर इनका 14% जो अमाउंट होता है वो अमाउंट देगी सरकार आपके एनपीएस अकाउंट में, तो उसको कहते हैं एनपीएस मैनेजमेंट शेयर या एम्प्लॉयर शेयर। तो यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ एनपीएस मैनेजमेंट शेयर जो होगा वो भी सरकार आपको दस हज़ार पाँच सौ चौबीस ये आपके हाथ में नहीं मिलेगा, एनपीएस का जो आपका अकाउंट होगा उसमें मिलेगा। एक इसमें आपको टाइम लग सकता है, जब आप एक बार एनपीएस अकाउंट खोलेंगे तभी जो है ये पैसा आपको मिलना शुरू होगा। कई बार जिनका अकाउंट नहीं खुला होगा उनके में टाइम लग सकता है। तो अभी तक हमने क्या क्या देखा कि बेसिक होगी छप्पन हज़ार एक सौ रुपये, डीए होगा उन्नीस हज़ार चौहत्तर रुपये, फिर एचआरए मिलेगा आपको पाँच हज़ार उनचास रुपये डिपेंडिंग अपॉन द सिटी. मैं लोवेस्ट सिटी की बात कर रहा हूँ, यानी मिनिमम salary हमारी ऐसी होगी। फिर एनपीएस की बात करता हूँ, जो मैनेजमेंट शेयर होगा वो दस हज़ार पाँच सौ चौबीस रुपये, जो कि बेसिक और डीए का, डीए को ऐड करना है, फिर उसका फोर्टीन परसेंट निकाल देना है, तो दस हज़ार पाँच सौ चौबीस रुपये के आसपास हो रहा है ये सब। इसके अलावा टीए भी हो सकता है मिलता हो, टीए मिलता भी होगा तो यूपी गवर्नमेंट में बहुत ही कम मिलता है, तो टीए को हम निग्लिजिबल मान लेते हैं क्योंकि एग्जैक्ट वैल्यू नहीं होती, मिल सकती है मैक्सिमम वो वन टू टू थाउजेंड के बीच में होता है, कई बार नहीं भी होता, तो उसको हम यहाँ पे नहीं मान रहे हैं। तो आप देख रहे हैं कि पूरी जो हमारी Gross salary बन रही है वो बन रही है नब्बे हज़ार सात सौ सैंतालीस रुपए के आसपास, यानी नब्बे हज़ार से इक्यानवे हज़ार बानवे हज़ार तक ये वैल्यू वेरी कर सकती है।
लेकिन इसको कहते हैं Gross salary, जो आपकी totalsalary हो गई। इस salary में से क-, बहुत सारे डिडक्शंस होते हैं, उस डिडक्शन के बाद जो, अ, एक्चुअल अमाउंट आपको मिलता है उसको कहते हैं In hand salary. तो अब देखते हैं कि क्या-क्या डिडक्शंस होंगे। <clears throat> तो जब हम डिडक्शंस की बात करेंगे दोस्तों तो हम देखेंगे कि एनपीएस में सबसे पहले ओन शेयर जाएगा। एनपीएस ओन शेयर ये होता है कि एम्प्लॉय जो अपने पैसे कटाता है, हम जो अगर हम, अ, अध्यापक बनेंगे, हम Lecturer बनेंगे, तो हम अपने पैसे पहले salary में से कटवाएँगे। तो हम कैसे कटवाएँगे, बेसिक और डीए को ऐड करिए, उसका टेन परसेंट निकालिए, वो हम अपने एनपीएस अकाउंट में जोड़ेंगे। और एनपीएस मैनेजमेंट शेयर क्या होगा, चूंकि Gross salary में हमने इसको अलग से जोड़ा हुआ है तो मैनेजमेंट शेयर भी इसमें से हटेगा। जो डीए बेसिक प्लस डीए यानी बेसिक प्लस डीए ऐड करने के बाद उसका टेन परसेंट हमारा ओन शेयर कटता है और फोर्टीन परसेंट जो है गवर्नमेंट देती है। तो इसलिए जो है ये मैनेजमेंट शेयर में पैसा इतना कटेगा, ध्यान रखिए। ये हमारा ओन शेयर, ये मैनेजमेंट शेयर। फिर उसके बाद जो आपकी इनकम होगी उस पे लगभग अगर आप सेविंग वगैरह नहीं करते हो या स-, तो लगभग six thousand rupees per month आपका इनकम टैक्स कटेगा इतनी salary पे। सिक्स टू सेवन थाउजेंड कर सकता है, फाइव टू सेवन थाउजेंड कर सकता है, और इसे हम बचा भी सकते हैं। इसके ब-, इसको बचाने के बहुत सारे इन्वेस्टमेंट प्लान्स होते हैं, इनकम टैक्स के बहुत सारे सेक्शंस होते हैं जिससे हम बचा सकते हैं, उसके बारे में कभी बाद में डिस्कस करेंगे। अभी हम मोटी मोटा हिसाब से लगभग सिक्स थाउजेंड रुपीज़ ये मान के चलते हैं, अगर किसी ने सेविंग वगैरह अच्छे से नहीं करी है तो उसका सिक्स थाउजेंड रुपीज़ जो है इनकम टैक्स के रूप में हर मंथ में कट जाया करेगा। तो टोटल डिडक्शंस हो जाएँगे उसके चौबीस हजार चालीस रुपए के आसपास। तो जो देखिए आप ग्रॉस कितना बना, नब्बे हजार सात सौ ग्रॉस बन गया नब्बे हजार सात सौ, और डिडक्शंस हो गए लगभग चौबीस हजार इकतालीस रुपए। और इसमें आपको एच आर ए मिल रहा है, यानी क्वार्टर नहीं मिलेगा। अगर आप क्वार्टर लेते हैं गवर्नमेंट क्वार्टर तो एच आर ए का पार्ट आपका माइनस हो जाएगा। तो In hand salary कितनी बचती है, ग्रॉस में से डिडक्शंस घटा देते हैं तो लगभग सिक्सटी सिक्स थाउजेंड रुपीज या sixty seven thousand, sixty eight thousand इतना ही रुपीज हमको इनिशियली शुरुआत में मिलने वाला है। अ, अभी अगर हम ज्वाइन करते हैं तो। UP Polytechnic Lecturer कोई बीटेक किया हुआ है तो बीटेक के केस में उसको जो शुरुआती salary मिलेगी इन हैंड वो छाछठ हजार सात सौ पाँच रुपये मिलेंगे, डिपेंडिंग की उस, डिपेंडिंग अपॉन कि उसकी इनकम टैक्स वहां पे स्कूल वाले कितना काटते हैं। इनकम टैक्स मैं एक ऑन एन एवरेज सेवेंटी टू thousand मान लिया कि एक साल में आपका बहत्तर हजार रुपये टैक्स कटेगा, इस हिसाब से मैंने छः हजार किया है। कई लोग क्या होते हैं शुरुआत में ही टैक्स काट लेते हैं, कई बार नहीं करते, तो ये छः हजार रुपये भी कम ज़्यादा हो सकते हैं। तो ये आप मान लीजिए अगर टैक्स नहीं कटता है आपका तो सेवेंटी फोर के आसपास आप पहुंच जाएंगे, seventy three, seventy two to seventy four, seventy five maximum in hand salary आपकी होगी। तो लाख रुपए नहीं होंगे, लेकिन सेवेंटी फाइव थाउजेंड भी काफ़ी अच्छी salary है हम सभी के लिए। अब यही बात हम करते हैं कि अगर कोई कैंडिडेट एमटेक है तो In the case of MTech, आप एडवर्टीजमेंट में देखे होंगे कि एमटेक वाले कैंडिडेट्स को जो लेवल मिल रहा है वो लेवल टेन मिल रहा है, उनकी बेसिक हो रही है सत्तावन हज़ार सात सौ रुपये। तो बेसिक मैंने सत्तावन हज़ार सात सौ कर दिया, उस पर डी ए उन्नीस हज़ार छः सौ अट्ठारह रुपये, फिर एच आर ए वही बेसिक का जो है नाइन परसेंट यहाँ कैलकुलेट किया गया है। एन पी एस थोड़ा बढ़ा हुआ इसलिए है मैनेजमेंट शेयर, क्योंकि यहाँ पे अब बेसिक और डी ए को, यहाँ इसके बेसिक और डी ए को ऐड करके उसका फोर्टीन परसेंट निकाला गया है। फिर ग्रॉस इनका बन रहा है लगभग तिरानवे हज़ार रुपये, यानी ninety three thousand three hundred thirty five rupees के आसपास, या तिरानवे से लेके पंचानवे हज़ार तक हो सकता है। और उसके बाद इसमें भी डिडक्शंस होंगे जिसमें ओन शेयर, मैनेजमेंट शेयर ये डिडक्ट होगा, और फिर इनकम टैक्स यहाँ पे हमने माना है छः हज़ार रुपये का इनकम टैक्स डिडक्ट होगा। टोटल डिडक्शन चौबीस हज़ार पाँच सौ छप्पन रुपये। तो अगर आप एमटेक किए हैं तो आपकी salary लगभग बनेगी अड़सठ हज़ार रुपये। फिर वही इनकम टैक्स का आता है कि अगर आप इनकम टैक्स की सेविंग अच्छे से करते हैं और जीरो टैक्स करा लेते हैं अपना, तो आपकी salary लगभग सेवेंटी फाइव या सेवेंटी फाइव प्लस हो सकती है। तो ये बीटेक और एमटेक कैंडिडेट्स की salary होगी। ये टोटल है जिसमें कि बेसिक के बारे में बता दिया हमने, डीए के बारे में बता दिया, एचआरए बेसिक के बारे में, डीए के बारे में, एचआरए के बारे में, सबके बारे में हमने आपको बता दिया, एनपीएस के बारे में, मैनेजमेंट शेयर के बारे में बता दिया। तो ये हमारे इन हैंड में इन हैंड जो salary होगी वो लगभग आप समझ लीजिए टैक्स वगैरह काटने के बाद पहले ईयर में सत्तर हज़ार रुपये per month, sixty five to seventy thousand per month होगा, जिसमें टैक्स वगैरह सब आपका कट चुका होगा। कोई अच्छे से स्मार्टली टैक्स को बचाएगा तो वो seventy to seventy five thousand के आसपास In hand salary achieve करेगा। और साथ ही साथ में जो ये एनपीएस वाला सेक्शन, सेक्शन है ये आपके पेंशन के लिए, रिटायरमेंट के लिए फंड इकट्ठा होते जाएगा। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा और salary एग्जैक्टली कितनी मिलेगी इसका भी आइडिया लग गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.